अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं अपनी Haier Automatic Washing Machine में एक बहुत ही मैली बेडशीट वॉश करने जा रही हूँ, जिसको कि सोक करने की ज़रूरत है। मैं चाहती हूँ कि सर्फ में उसे कुछ देर भिगो के रखा जाए ताकि वो अच्छी तरह से क्लीन हो जाए, लेकिन इस ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में सोक का ऑप्शन नहीं है। तो इसके लिए मैं क्या ट्रिक यूज़ करती हूँ आपके साथ शेयर करते हैं। ये देखिए, मशीन पहले से साफ़ है, यानी इसमें मैंने कोई कपड़े वगैरह नहीं डाले हुए। इसमें मैं पिलो कवर्स और वो बेडशीट ऐड कर रही हूँ जो बहुत ही मैली है। इसमें जगह जगह स्टेन लगे हुए हैं और कलर लाइट होने की वजह से ये जो स्टेन्स हैं इनका उतरना भी मुश्किल लग रहा है। बेडशीट ऐड करने के बाद मैं इसमें एक कप सर्फ ऐड कर रही हूँ। सर्फ मैं इसके बॉक्स में नहीं डालती बल्कि डायरेक्ट ही डालती हूँ, क्योंकि समटाइम सर्फ साइड पे रह जाता है। तो यहाँ मैंने इसे स्टार्ट किया है नॉर्मल पे और ये वाटर लेवल मैंने सिक्स ही रखा है। उसके बाद वॉश टाइम जो है वो मैंने बढ़ाकर ट्वेंटी कर दिया है। उसके बाद रिंस कितनी दफ़ा करेंगे, तो रिंस करना एक दफ़ा ही काफ़ी है, बस वॉश अच्छी तरह से करना है। और सो स्पिनिंग टाइम सिक्स मिनट ये ठीक है। अब मैं इसे स्टार्ट कर रही हूँ। इसे मैंने स्टार्ट किया तो ये फोर्टी मिनट्स हुए हैं टोटल सब मिला के, वॉश टाइम, स्पिनिंग टाइम और वाटर लेवल समेत ये फोर्टी मिनट्स लेगी इसको वॉश करने के लिए। अब जितनी देर भी इसने पानी लेना है पानी ले ले। उसके बाद ये देखिए मशीन ऑन हो गई है और चलना शुरू हो गई है। सर्फ अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। यही मैं चाहती हूँ कि अच्छी तरह से एक दफ़ा से झाग बन जाए और सर्फ में ये अच्छी तरह से डूब जाएं कपड़े। अब जब मुझे लगा है कि कपड़े अच्छी तरह से भीग गए हैं, सर्फ भी अच्छी तरह से हल हो गया है, तो मैंने मशीन को पॉज़ कर दिया है। ये देखिए सर्फ में अच्छी तरह से कपड़े डिप हो गए हैं। तो इस तरह से मैं आधा घंटे के लिए छोड़ दूंगी। ये एक किस्म का हमारा इस मशीन का soak option है कि आप इसे पॉज़ कर दें। जहाँ पे आप चाहते हैं कि कपड़े कुछ देर भीगे रहें और मशीन को स्टॉप करना है तो आप इसे पॉज़ कर दें। अब मैंने इसे आधा घंटा पॉज़ किया है और अब वहीं से इसे स्टार्ट कर दिया है। कपड़े अच्छी तरह से भीग गए हैं और जो इसमें दाग थे, दाग धब्बे जितने भी लगे हुए थे वो काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो गए होंगे और वो अब इजीली निकल जाएंगे। अब ये मशीन अपने बाकी के टाइमिंग पूरी करके इन बेडशीट को और पिलो कवर्स को अच्छी तरह से साफ़ कर देगी। ये देखिए इसका टाइम कंप्लीट हो गया, मशीन ने बेल दी है। कपड़े अच्छी तरह से ड्राई भी हो चुके हैं और बेडशीट देखिए माशाल्लाह से कितनी उजली और कितनी फ्रेश लग रही है।
जस्ट फोर्टी मिनट्स में इस मशीन चली है और ये अच्छी तरह से वॉश हो गई है। सोक का टाइमिंग जितनी भी थी उतनी देर मशीन बंद रही है। अब मैं इससे बेडशीट निकाल लेती हूँ और पिलो कवर्स भी निकाल लेते हैं इसमें से, और इसको आधा घंटा हम धूप में फैला देंगे ताकि ये अच्छी तरह से ड्राई हो जाए। आप ये बाकी कपड़े भी देख सकते हैं कि इनके स्टेन कितनी अच्छी तरह से निकल गए हैं। आप भी जब हैवी कपड़े इस तरह से मशीन में वॉश करने हों तो इस तरह से सोक कर सकते हैं। सोक का ऑप्शन अगरचे इस मशीन में नहीं है, लेकिन हमने खुद ही इसे पॉज किया है। और ये देखिए कितनी उजली सी बेडशीट आपके सामने है खुश्क होने के बाद। ये ट्रिक ज़रूर यूज़ करिए करिएगा और मुझे बताइएगा कि कैसा रहा। चैनल को please like, share and subscribe कीजिएगा। थैंक यू. अल्लाह हाफिज़।